मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबर पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें UMB news को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं, हमको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा पूरे देश के मौसम का हाल।
मौसम विभाग ने कहा कि 25 जुलाई से उत्तर भारत में भारी बारिश का दौर शुरू होगा। दिल्ली, पंजाब, पश्चिमी यूपी, राजस्थान, गुजरात समेत कई राज्यों में जगह जगह झमाझम बरसात होगी। उमस भरी गर्मी का दौर खत्म होने वाला है। मंगलवार से झमाझम बारिश शुरू होगी। IMD ने अपने पूर्वानुमान में यही बताया है। 25 जुलाई से उत्तर पश्चिम भारत में भारी बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा के कई हिस्से बाढ़ से जूझ रहे हैं। भारी बारिश का नया दौर परेशानी बढ़ाएगा। मौसम विभाग ने गुजरात और महाराष्ट्र के कई हिस्सों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर में भूस्खलन के चलते हालात बिगड़े हैं। वहीं 25 जुलाई से भारी बारिश का अलर्ट है। IMD के मुताबिक बारिश का यह दौर मानसून ट्रफ से अपनी सामान्य पोजीशन से दक्षिण में होने की वजह से आ रहा है। इसके पश्चिमी छोर के अगले 2 दिनों में उत्तर की तरफ बढ़ने का अनुमान है। 25 जुलाई को बारिश की तीव्रता व इसका क्षेत्र बढ़ेगा। उत्तर प्रदेश में पूरी तरह से बारिश का असर दिखेगा। साथ ही प्रदेश के पूर्वी इलाकों में भी अधिकतर इलाकों में बारिश के आसार है। 26 जुलाई को भी पश्चिमी यूपी में लगभग सभी जगह और पूर्वी यूपी में अनेक स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। 27 और 28 जुलाई को पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश अनेक स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। 25 जुलाई को पश्चिमी यूपी के कुछ हिस्सों में तेज बारिश होने की संभावना है। देवरिया, गोरखपुर, संत कबीर नगर, बस्ती, अयोध्या, गोंडा, बाराबंकी, लखनऊ, सीतापुर, हरदोई और तेज बारिश होने के आसार है। इसके अलावा गाजियाबाद, मेरठ, बागपत, ललितपुर, झांसी, मिर्जापुर, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, महोबा, सोनभद्र में हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। वहीं शाहजहांपुर, फर्रुखाबाद, एटा, कासगंज, बदायूं, हाथरस, मथुरा, अलीगढ़, संभल, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, अमरोहा, हापुड़ में बारिश हो सकती है। बिहार में अच्छी बारिश का इंतजार बढ़ता जा रहा है। अगले 4 दिन मानसून की बेरुखी जारी रहेगी। मौसम विभाग की माने तो आज भी पूरे प्रदेश में उमस भरी गर्मी की स्थिति देखने को मिलेगी। 28 जुलाई तक भारी बारिश के आसार नहीं है। 29 के बाद भी मौसम बदलने की उम्मीद है। इलाहाबाद में गंगा का जलस्तर बढ़ने से समस्तीपुर में बिन बारिश गंगा नदी उफान पर है। बेतिया में बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। राजस्थान में इस बार मानसून जबरदस्त मेहरबान है। पिछले 24 घंटों में प्रदेश के दक्षिण और पश्चिमी जिलों में अच्छी खासी बारिश हुई। हनुमानगढ़ की घग्गर नदी में जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। इसको देखते हुए प्रशासन अलर्ट मोड पर है। वहीं मौसम विभाग ने आज प्रदेश के गुजरात से सटे जिलों में तेज बारिश की संभावना जताई है। डूंगरपुर, प्रतापगढ़, राजसमंद, उदयपुर, सिरोही, भीलवाड़ा, जालौर, बाड़मेर, पाली, चित्तौड़गढ़ में हल्की वर्षा की संभावना है। वहीं सीकर, जयपुर, टोंक, बूंदी, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, कोटा और झालावाड़ जिलों में कई स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना जताई गई है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में झमाझम बारिश हो रही है। वहीं मौसम विभाग ने दोनों राज्यों के कई जिलों में अलर्ट जारी किया है। आपको बता दें, मध्य प्रदेश में अति भारी से भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं छत्तीसगढ़ में भी बादल जमकर बरस सकते हैं। रिपोर्ट के अनुसार दोनों राज्यों में अगले 2 से 3 दिनों में बारिश से कोई राहत नहीं मिलने वाली। मध्य प्रदेश के इन जिलों में जारी है Yellow alert. मौसम विभाग ने राजधानी भोपाल के अलावा दतिया, मुरैना, राजगढ़, बैतूल, अगर, छतरपुर, रतलाम, शाजापुर, रीवा, सीधी, पन्ना, दमोह, सागर, शिवपुरी, टीकमगढ़, कटनी, देवास, इंदौर, शाजापुर, मंदसौर, गुना, अशोकनगर सहित कई जिलों में अच्छी बारिश होने की उम्मीद जताई है। वहीं 26 जुलाई को इन जगहों पर बारिश हो सकती है। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, विदर्भ, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, रायलसीमा, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद में 25 जुलाई से बारिश की संभावना है।
मौसम की हर लेटेस्ट खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें UMB news. अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।